हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ग्रीन बीन्स की रेसिपी लाई हूँ। ग्रीन बीन्स बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है, इसलिए हमें इसे अपने डाइट पे ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। तो चलिए इसे बनाते हैं। ग्रीन बीन्स की रेसिपी बनाने के लिए मैंने लिए है लगभग 250 ग्राम ग्रीन बीन्स, जिसके एंड्स मैंने ट्रिम कर लिया है। अब मैं इन बीन्स को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। बीन्स कट हो चुका है। मैंने लगभग 200 ग्राम मटर और दो मीडियम साइज़ प्याज को कट कर लिया है। पैन गरम होने के बाद इसमें एक चम्मच घी डालूँगी। सबसे पहले मैं इसमें एक चम्मच साबुत जीरा डालूँगी। उसके बाद अदरक का एक छोटा टुकड़ा को चॉप करके डालूँगी। पाँच लहसुन की कलियों को भी चॉप करके डालूँगी। अब इसे मीडियम फ्लेम में सौटे कर लूँगी। उसके बाद इसमें कटे हुए प्याज डालूँगी और इसे भी सौटे कर लूँगी मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें पाँच कटे हुए हरी मिर्च को भी डालूँगी। प्याज को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पकाना है। अब इसमें मटर डाल दूँगी और इसे भी सौटे कर लूँगी।
अब मैं इसमें मसाले डालूँगी। मैं इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालूँगी, एक चम्मच धनिया पाउडर डालूँगी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालूँगी और डेढ़ चम्मच नमक। अब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें ग्रीन बीन्स डालूँगी और अच्छे से मिक्स कर दूँगी। अब मैं इसे ढककर पकाऊँगी लगभग पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे। पाँच मिनट के बाद सब्जियों को मैं थोड़ा सा चलाऊँगी और उसके बाद फिर से पाँच मिनट के लिए ढककर पकाऊँगी मीडियम फ्लेम पे। हेल्दी और टेस्टी ग्रीन बीन्स मटर की सब्ज़ी रेडी है तो चलिए अब इसे निकाल लेते हैं। आप लोग ये सब्ज़ी राइस और रोटी दोनों के साथ खा सकते हैं। आप लोग मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। नेक्स्ट रेसिपी तक take care and bye bye.